जय हिंद। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Deformation of tapered bar. ये जो लेक्चर है ये लेक्चर नंबर थ्री है Strength of material का। अगर आपने लेक्चर नंबर टू नहीं देखा है तो देख लीजिए, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पे सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि Tapered bar होता क्या है। Tapered bar का मतलब सिंपल है, जिसका टेपेयर्ड हो। टेपेयर का मतलब क्या हुआ, जैसे कि यहाँ पे इसका क्रॉस सेक्शन कुछ है और यहाँ पे कुछ और हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्रॉस सेक्शन देखिए, यहाँ पे क्रॉस सेक्शन जो है, मान लेते हैं यहाँ का क्रॉस सेक्शन जो है फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर है। क्या है? फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ का क्रॉस सेक्शन हमारा हो गया हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ जो, जो क्रॉस सेक्शन में जो डिफरेंसेस है और ये जो टैपर है, ये जो टैपर है, इसे हम कहते हैं Tapered bar. सिंपल ये समझिए कि जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया वो कांस्टेंट नहीं हो। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर है, यहाँ पे हंड्रेड है, बीच में कुछ और होगा, बीच में कुछ और होगा जो हमें पता नहीं है। तो यहाँ पे क्रॉस सेक्शन क्या है, क्रॉस सेक्शन वैरी हो रहा है। क्रॉस सेक्शन जो है कहीं पर भी कांस्टेंट नहीं है। अब जहाँ पे क्रॉस सेक्शन अगर कांस्टेंट नहीं होगा तो उस बार को हम कहेंगे Tapered bar. अब ये Tapered bar दो तरह की हो सकती है। एक तो ये सर्कुलर के बारे में हमने बताया, दूसरा हो सकता है रेक्टेंगुलर के बारे में। रेक्टेंगुलर कैसे हो सकता है, जैसे देखिए ये इस, इस, इस तरह का हो सकता है रेक्टेंगुलर, इस तरह का हो सकता है, इस तरह का रेक्टेंगुलर हो सकता है। तो इस तरह का हमारा जो बार होगा वो रेक्टेंगुलर भी हो सकता है और ये सर्कुलर भी हो सकता है। तो Tapered bar है वो रेक्टेंगुलर और सर्कुलर दोनों हो सकता है। तो हम अभी बात करेंगे सर्कुलर के केस में। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि जो Tapered bar है उस वो कहते किसे हैं। जब दोनों बगल का जो दोनों तरह इंड का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो वैरी करता है, यानी कि क्रॉस सेक्शनल एरिया कांस्टेंट नहीं होता है, उसे हम Tapered bar कहते हैं। जैसे कि अगर हम आपको ये बताएं कि जैसे ये हमारा बार हो गया, ये हमारा बार हो गया, तो क्या ये Tapered bar है? तो ये बार बिल्कुल भी Tapered bar नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ का क्रॉस सेक्शन यहाँ का क्रॉस सेक्शन बराबर है और ये बीच में कांस्टेंट क्रॉस सेक्शन है, मतलब यहाँ पे क्रॉस सेक्शन कहीं भी वैरी नहीं कर रहा है, इसलिए जो ये बार होगा टेपेयर्ड नहीं होगा। ये बार टेपेयर्ड होगा क्योंकि क्रॉस सेक्शनल एरिया यहाँ पे वैरी कर रहा है, यहाँ पर भी क्रॉस सेक्शनल एरिया वैरी कर रहा है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे कुछ और है और यहाँ का क्रॉस सेक्शनल एरिया कुछ और है और बीच में कुछ और होगा, बीच में कुछ और होगा जो हमें पता नहीं है। तो इस तरीके के आप देखिए तो यहाँ पे जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो वैरी करता है। जब क्रॉस सेक्शनल एरिया कांस्टेंट नहीं हो तो उसे हम कहते हैं Tapered bar. अब हम इसका डिफ्लेक्शन निकालते हैं कि डिफॉर्मेशन कैसे हो। अगर इस पर लोड एक्ट करेगा, चाहे वो कंप्रेशन हो या टेंशन लोड हो, क्योंकि लोड दो तरह के इसमें ऐड करवा सकते हैं, एक टेंशन और कंप्रेशन ऐड करवा सकते हैं या फिर एक्सेंट्रिक लोडिंग हो सकता है। तो हम मान लेते हैं सबसे पहले सर्कुलर के केस में, उसके बाद हम रेक्टेंगुलर के केस में देखेंगे। अगर हमारा सर्कुलर Tapered bar हुआ तब, जैसे कि आ, ये हमारा बार हो गया, ये हो गया, ये हमारा टेपेयर्ड केस है, जैसे हमने आपको बताया टेपेयर्ड, टेपेयर्ड बार का डिफॉर्मेशन निकाल रहे हैं, इसे टेपेयर्ड होगा। और मान लेते हैं यहाँ का जो डायमीटर्स है ये डी वन है और यहाँ का डायमीटर्स जो है वो डी टू है। अब मान लेते हैं यहाँ पे हमको, हमने कोई स्ट्रिप्स मान लिया, स्ट्रिप्स हमें पता नहीं है क्योंकि हमें यहाँ पे बस एक स्ट्रिप्स मान लिया इसको निकालने के लिए। जो स्ट्रिप्स है उसका थिकनेस जो है वो क्या है, डी एक्स है। क्या है इसका थिकनेस? इसका थिकनेस जो है वो डी एक्स है और ये यहाँ से एक्स, एक्स डिस्टेंस पे ये जो है हमने स्ट्रिप माना है एक्स डिस्टेंस पे। टोटल जो लेंथ है इस बार का वो एल है। अब यहाँ पे लोड एक्ट कर रहा है पी, पी लोड लग रहा है दोनों तरफ से, पी लोड लग रहा है। अब पी लोड लग रहा है तो पी टेंशन लोड है तो यहाँ पे डिफॉर्मेशन होगा, क्योंकि अगर पी ज़्यादा होगा डिफॉर्मेशन होगा इसमें। ओके, तो यही डिफॉर्मेशन हमें निकालना है कि डिफॉर्मेशन कितना होगा। इसके लिए सबसे पहले अगर आपने सर्वेइंग पढ़ा होगा, सर्वेइंग में आपने इंटरपोलेशन जरूर पढ़ा होगा। कंटूर में, कंटूर में एक होता है इंटरपोलेशन। इंटरपोलेशन मतलब इक्विवेलेंट हम निकालते हैं। जैसे कि अगर हमें बीच का अगर डायमीटर्स निकालना है, मान लेते हैं बीच का डायमीटर्स हमारा डी है, तो डी कैसे निकलेगा? तो डी हम निकालने के लिए हम डी निकाल सकते हैं D one minus, sorry, D one minus, D one minus D two upon L into X. ये हम, हमने कोई याद करके नहीं लिखा या फिर ये कोई इक्वेशंस नहीं है, ये आप यहाँ से लिख सकते हैं समझ के। कैसे? देखिए डी वन क्या है, सबसे पहले हम डी निकाल रहे हैं। डी हमारा मिडिल में है, मिडिल में है यानी कि इससे डी वन से तो छोटा ही होगा लेकिन डी टू से बड़ा होगा। डी वन से छोटा होगा और डी टू से बड़ा होगा डी, तो ये डी वन से छोटा होगा इसलिए डी वन में हम कुछ घटाएंगे तभी तो यहाँ पे आएंगे। तो डी वन में हमें कितना घटाना होगा, तो डी वन में ये घटा है D one minus D two, D one minus D two दोनों का डिफरेंसेस बटे एल, क्योंकि टोटल लेंथ पे जो है ये जो दोनों तरफ का डायमीटर है वो वैरी कर रहा है, तो total length upon L into X, X क्योंकि जो हमने स्ट्रिप्स माना है वो एक्स डिस्टेंस पे माना है। अब देखिए अगर हम एक्स बराबर जीरो कर देंगे तो मतलब जो स्ट्रिप्स होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अगर वो स्ट्रिप्स यहाँ पे आ जाएगा तो इसका मतलब जो स्ट्रिप्स का डायमीटर कितना हो जाएगा, डी वन हो जाएगा। ध्यान से फिर से सुनिए, अगर हम एक्स बराबर जीरो कर देते हैं तो यहाँ पे जो स्ट्रिप्स होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अगर स्ट्रिप्स यहाँ पे आ जाएगा मतलब स्ट्रिप्स का डायमीटर डी वन के बराबर होगा। अब यहाँ पे एक्स बराबर जीरो करके देखते हैं, अगर हम एक्स बराबर जीरो कर देंगे तो यहाँ पे पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, ये टर्म। जब ये टर्म जीरो हो जाएगा तो मतलब डी वन ही के, केवल यहाँ पे बचेगा। तो यहाँ पे डायमीटर ऑफ स्ट्रिप्स और बराबर हुआ डी वन, यहाँ पे भी diameter of strips D one हो रहा था अगर एक्स बराबर जीरो कर रहे थे तो। अब हम दूसरी केस देखते हैं कि अगर हम एक्स बराबर एल कर देते हैं, अगर हम एक्स बराबर एल कर देंगे तो मतलब जो स्ट्रिप्स होगा वो यहाँ से यहाँ आ जाएगा, क्योंकि एक्स अगर एल के बराबर होगा इसका मतलब जो स्ट्रिप्स होगा वो यहाँ आ जाएगा। अगर ये स्ट्रिप्स यहाँ आ जाएगा इसका मतलब स्ट्रिप्स का डायमीटर जो होगा वो डी टू के बराबर होगा।
एक बार फिर से सुनिए, जब x बराबर L कर देंगे, x बराबर जब L करेंगे इसका मतलब जो x होगा वो L के बराबर होगा, और जब L के बराबर x तभी होगा जब ये स्ट्रिप्स यहाँ पे आ जाएगा। तो जब ये स्ट्रिप्स यहाँ पे आएगा तो मतलब इसका डायमीटर d2 के बराबर होगा, बिल्कुल होगा। तो जो स्ट्रिप्स का डायमीटर अगर d2 के बराबर हुआ इसका मतलब x बराबर L हुआ। तो यहाँ पर हम x बराबर L अगर पुट करें तो x बराबर L यहाँ पे पुट करेंगे तो L L cancel हो जाएगा। जब L L cancel होगा तो यहाँ पे क्या होगा, D one minus D one जाएगा जीरो हो जाएगा, बचेगा क्या डी टू। तो यहाँ पे स्ट्रिप्स डायमीटर डी टू के बराबर हुआ, यहाँ पे स्ट्रिप्स डायमीटर डी टू के बराबर होता है अगर हम एक्स बराबर एल लिखते हैं तो। तो मतलब यहाँ पे अगर देखें तो जो हमने, हमने जो ये लिखा है इक्वेशन ये बिल्कुल सही है। ओके, मानता हूँ कि आपको यहाँ पे थोड़ी समझने में दिक्कत हुई होगी कि जो ये हमने ये कैसे लिखा है, मैंने समझाने की कोशिश की है लेकिन, लेकिन ये समझ में थोड़ा सा आया होगा, नहीं भी आ सकता है। आप जो है सर्वेइंग के इंटरपोलेशन पार्ट जब पढ़े होंगे इंटरपोलेशन कंटूर में, तो तब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हमने कैसे किया है। ओके, अब यहाँ से हम मान लेते हैं D one minus D two upon L को के मान लेते हैं। अगर हम D one upon D one minus D two को बाय एल को के मान लेंगे तो यहाँ से हम स्ट्रिप्स का डायमीटर लिख सकते हैं, D one minus K X लिख सकते हैं, D one minus K X लिख सकते हैं। ये डायमीटर हो गया। अगर हम इसका एरिया की बात करें तो एरिया तो पाई बाय फोर हो जाएगा, pi by four times of D का स्क्वायर हो जाएगा, मतलब D one minus K X K X का स्क्वायर हो जाएगा। ये हमारा एरिया हो गया। अब आपको पता होगा कि डिफॉर्मेशंस क्या होती है। जो डिफॉर्मेशंस होती है वो होता है पी एल अपॉन ए ई होता है, क्योंकि लोडिंग के कारण ही हम निकालें, यहाँ पे लोड लगा रहा है पी, इसलिए हम लोडिंग के कारण ही निकालेंगे। तो पी का मान तो पी हमें दिया हुआ नहीं है, पी अपॉन ई, ई तो दोनों कांस्टेंट है, और ये जो एल, एल कितना दिया हुआ, एल भी कांस्टेंट ही है, क्योंकि एल तो एल यहाँ पे एक बात, यहाँ पे एल क्या होगा, यहाँ पे एल जो होगा वो डी एक्स के बराबर होगा। क्यों होगा? क्योंकि हमने जो है यहाँ पे, यहाँ पे हमने जो है स्मॉल स्ट्रिप्स लिया है डी एक्स, इसलिए हमें स्मॉल स्ट्रिप्स के डी एक्स के थ्रू जो है हमें पूरे लेंथ पे कवर करना है। ओके, इसलिए जो एल का मान होगा वो डी एक्स होगा अपॉन यहाँ पे ए का मान कितना हो जाएगा, pi by four times of D one minus K O X का whole square, pi by four times of D one minus K X का होल स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से हम लिख सकते हैं क्या, यहाँ से हम लिख सकते हैं four P upon pi E into D X upon D one minus K X का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। यहाँ तक आप में से किसी को प्रॉब्लम, ओके, इतना तो लिख सकते हैं। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, क्योंकि हमें तो टोटल लेंथ का निकालना है ना, तो डिफॉर्मेशन हमने तो केवल स्ट्रिप्स का इतना निकाला है, लेकिन हमें टोटल लेंथ का निकालना होगा। टोटल लेंथ के केस में अगर निकालना होगा तो हमें इसको इंटीग्रेट करना होगा एल तक, जीरो से एल तक इसको इंटीग्रेट कर देते हैं। जब इसको इंटीग्रेट करेंगे तो डेल्टा एल हो जाएगा हमारा, इंटीग्रेट जीरो से डेल्टा तक हो जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा फोर पी अपॉन पाई, ये तो कांस्टेंट है, ये बाहर आ जाएगा, जीरो से एल और D X upon D one minus K X का होल स्क्वायर, ये हमारा हो गया इंटीग्रेट। यहाँ तक अगर अगर आप नोट कर रहे हैं तो यहाँ तक आप नोट कर लीजिए अच्छे से, ये नीचे कर देते हैं। हाँ, अब आप इसको अच्छे से लिख लीजिए अगर आप लिख रहे हैं तो, नहीं तो स्क्रीनशॉट लेके लिख लीजिएगा। ओके, हम इससे आगे बढ़ते हैं। ये टर्म आप याद रखिएगा। हमने क्या लिखा था, जीरो से delta, delta L equals to zero से L four P upon pi E into D X upon D one minus K X का होल स्क्वायर, ये लिखा था। अब यहाँ से डेल्टा एल को हम डेल्टा लिख सकते हैं, बराबर हो जाएगा फोर पी अपॉन पाई, जो कि हो जाएगा जीरो से L D X upon D one minus K X का होल स्क्वायर। यहाँ से हम मान लेते हैं जेड बराबर, जेड बराबर मान लेते हैं D one minus K X, okay, तो डी जेड बराबर हो जाएगा, ये तो जीरो हो जाएगा क्योंकि डी वन तो कांस्टेंट है, zero minus K into D X हो जाएगा। अब यहाँ से डी एक्स को लिख सकते हैं क्या, डी एक्स को लिख सकते हैं माइनस डी जेड अपॉन के लिख सकते हैं। ओके, अब यहाँ से देखें तो डेल्टा बराबर लिख सकते हैं four P upon pi into E into zero से एल, यहाँ पे डी एक्स के बराबर क्या होगा, माइनस डी जेड अपॉन के हो जाएगा, minus D Z, D Z upon K into ये जेड का स्क्वायर हो जाएगा। बिल्कुल यहाँ से अगर देखें तो इसको लिख सकते हैं four P upon pi E K into Z square है तो ये ऊपर जाएगा जीरो से एल, ये हो जाएगा माइनस जेड पर पावर माइनस टू हो जाएगा इंटू डी जेड। ओके, यहाँ से अगर हम लिखना चाहें तो इसको हम ये भी लिख सकते हैं, जेड का स्क्वायर तो प्लस वन हो जाएगा, जेड इन्वर्स हो जाएगा अपॉन माइनस टू, मतलब ये हो जाएगा जेड पर minus two plus one upon minus two plus one, ये माइनस में है और ये जीरो से एल हो जाएगा। और यहाँ पे कितना है, यहाँ पे है four P upon pi E K है। यहाँ से अगर देखें तो जेड इन्वर्स हो जाएगा जो कि नीचे चला जाएगा, फिर माइनस टू माइनस वन हो जाएगा, फिर minus one minus one cancel हो जाएगा, मतलब four P upon pi E K into minus one बट्टे जेड इंटू माइनस वन। अब ये minus one minus one cancel हो जाएगा यहाँ से जीरो से एल, इतना तक आपको समझ में आ गया। इसको आप स्क्रीनशॉट लेके या फिर पॉज करके इसको आप लिख लीजिएगा। ओके, हम नेक्स्ट करते हैं। यहाँ से हम लिख सकते हैं डेल्टा बराबर four P upon pi E K into one बट्टे D one minus K X पर पावर जीरो से एल। अब यहाँ से D one minus K X कहाँ से आ गया, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। D one minus K X हमने जेड की वैल्यू पुट की है, जो हमने पिछले माना था कि जेड बराबर D one minus K X, वही यहाँ पे जेड का value D one minus K X हमने यहाँ पे पुट कर दिया है। ओके, यहाँ पे जो जेड लिखे थे उसी जेड का वैल्यू हमने यहाँ पे D one minus K X के फॉर्म में पुट किया है। ओके, अब यहाँ से लिख सकते हैं four P upon pi E K one by D one minus K L minus one बटे डी वन लिख सकते हैं ये, क्योंकि upper limit minus lower limit होगा, इसलिए हमने अपर लिमिट इसमें पहले की एल का पुट वैल्यू पुट किया, फिर माइनस वो फिर एक्स बराबर जीरो पर वैल्यू पुट किया है, जो कि के एल जीरो हो गया, के जीरो हो गया। अब यहाँ से हम लिख सकते हैं four P upon pi E K into, अब यहाँ से आपको याद होगा के बराबर हमने क्या माना था, D one minus D two upon L, D one minus D two upon L को हमने के माना था। आपको पता होगा के बराबर हमने क्या माना था, D one minus D two upon L माना था। ओके, तो इसलिए यहाँ पे अगर इसका वैल्यू पुट करें तो D one minus D one minus D two upon L into L minus one बटे डी वन, यहाँ से एल एल कैंसिल हो जाएगा और फिर डी वन डी वन भी कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या डी टू। तो यहाँ से लिख सकते हैं four P upon pi E K into one by D two minus one बटे डी वन। यहाँ से अगर हम लिखना चाहें तो यहाँ से लिख सकते हैं four P upon pi E K into D one minus D two upon D one into D two लिख सकते हैं। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे D one minus D two upon D one into D two हो जाएगा। अब यहाँ से के बराबर कितना माना था हमने, D one minus D two upon L माना था, इसलिए four P upon pi E into D one minus D two upon L into D one minus D two upon D one into D two.
इतना तो आपको पता होगा। हमने बस यहाँ पे जो के का वैल्यू है, हमने के का वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया, D one minus D two upon L put कर दिया। अब यहाँ से D one minus D two जब एल पुट किया तो ये एल जो है ऊपर चला जाएगा और ये D one minus D two जो यहाँ से यहाँ कट जाएगा, जो आपको पूरा देख रहा है D one minus D two cut गया, ये एल ऊपर चला जाएगा। जब एल ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पहले एक बार फिर इसको लिख लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, अन्यथा आपको लगेगा कि डायरेक्ट कैसे हो गया। ओके, यहाँ से हम लिख सकते हैं क्या, यहाँ से देखें तो जो हम डेल्टा आ गया वो क्या आ गया, four P upon pi E upon L into one बटे D one into D two आ गया। यहाँ से अगर हम डेल्टा लिखना चाहें तो जो डिफॉर्मेशंस होगा, डेल्टा क्या हमारा डिफॉर्मेशंस है, तो यहाँ से अगर हम डेल्टा लिखना चाहें तो डेल्टा क्या हो जाएगा, डेल्टा हो जाएगा four P L upon pi into D one into D two. ये हमारा हो गया deformations of tapered bar in circular case. Circular case के, सर्कुलर टेपेयर्ड बार के केस में जो डिफॉर्मेशंस होगा वो हमारा four P L upon pi into D one into D two हो जाएगा। यहाँ पे पी क्या है, पी जो है फोर्स है, एल जो है लेंथ है, और डी वन डी टू तो आपको पता हो डायमीटर लार्जर डायमीटर है, डी वन डी वन क्या है, लार्जर डायमीटर है, लार्जर डायमीटर है, डी वन लार्जर डायमीटर है, और जो डी टू है वो स्मॉलर डायमीटर है, स्मॉलर डायमीटर है। और यहाँ पे जो डेल्टा है वो क्या है, ये डिफॉर्मेशंस है, क्या है, डिफॉर्मेशंस है। तो ये हमारा हो गया सर्कुलर बार के केस में जो डिफॉर्मेशंस होती है वो इस तरीके से निकाला जाता है। ये फॉर्मूला बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, अब इस पर हम एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो पता चल जाएगा कि इसका हम यूज़ कैसे करते हैं और क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है।
तो चलिए ये हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे आपको आइडिया हो जाए कि जो सर्कुलर बार के केस में अगर टेपर्ड है तो उसमें डिफ्लेक्शंस यानी कि डिफॉर्मेशन कैसे निकालते हैं। इसको अगर सॉल्यूशंस की बात करते हैं, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। A circular alloy bar 2 meter long uniformly tapers from 30 mm diameter to 20 mm diameter. Calculate the elongation of the rod under an axial force of 50 kilonewton. Take E equals to 140 GPa. यहाँ पे एक सर्कुलर एलॉय बार है जिसका लेंथ 2 मीटर है और इसका जो टेपर्ड डायमीटर्स है वो 30 एम एम डायमीटर एक साइड है और 20 एम एम डायमीटर एक साइड है। इसका हमें इलोंगेशन निकालना है यानी कि डिफॉर्मेशन निकालना है और उस बार पे जो है 50 किलोन्यूटन का फोर्स एक्ट है। यहाँ पे अगर हम इसको डायग्राम बनाए तो वो कुछ इस तरीके से होगा। ये हमारा बार हो गया, एक साइड का डायमीटर ये कुछ इस तरीके से है, इस तरीके से। ओके, अब यहाँ पे इसका डायमीटर जो है ये दिया हुआ है थर्टी एम एम और इधर का डायमीटर दिया हुआ है ट्वेंटी एम एम। अब यहाँ पे फोर्स एक्ट कर रहा है कितना, फिफ्टी किलो न्यूटन, और इसका लेंथ दिया हुआ है कितना, दो हज़ार एम एम, दो हज़ार एम एम इसका लेंथ दिया हुआ है। अब हमें डिफ्लेक्शंस निकालना यानी कि इलोंगेशन निकालना, सबसे पहले लिख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है। पी, अगर फोर्स की बात करें तो पी जो कि फिफ्टी किलो न्यूटन दिया हुआ है। दूसरा दिया हुआ है डायमीटर यानी कि डी वन दिया हुआ है थर्टी एम एम, यानी कि डी वन हम बड़ा वाला को मानते हैं, डी वन हम बड़े वालों को डी वन मानते हैं इसलिए हमने डी वन लिखा है। और फिर डी टू जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है ट्वेंटी एम एम यानी कि छोटे डायमीटर्स, ओके। और इसका लेंथ दिया हुआ है दो हज़ार एम एम, टू मीटर दिया हुआ है तो हमने इसको एम एम में कन्वर्ट कर लिया ताकि सॉल्यूशन करने में आसान हो जाएगी, ओके। और ई दिया हुआ है यानी कि यंग्स मॉडुलस दिया हुआ है वन फोर्टी जी पी ए, यानी कि इसको लिख सकते हैं one forty kilo newton पर एम एम स्क्वायर लिख सकते हैं। अब यहाँ से अगर हम डिफ्लेक्शन निकाले तो डिफ्लेक्शन हमने आपको अभी आपको बताया था deformations four P L upon pi E into D one into D two, ये हमने आपको बताया था। अगर हम यहाँ पे लिखे तो four times of fifty into two thousand, two thousand upon pi times of E. E का मान कितना दिया हुआ है, one forty times of D one thirty and D two twenty. अगर हम इसका यहाँ से काटने की कोशिश करें तो ये तीन वो जीरो जो है ये नीचे का कट जाएगा, ऊपर से दो कट जाएगा, इससे बचा इधर तीन और इधर पचास, तो ये दो हो जाएगा और ये सात हो जाएगा। ये लगभग सात बार में कट जाएगा अप्रॉक्सीमेटली हम लेके चल रहे हैं, ओके। और ये लगभग दो बार में कटेगा, छः टू पॉइंट थ्री हो जाएगा, ओके, टू पॉइंट फोर मान लेते हैं इसको। और फिर ये पाई का मान थ्री पॉइंट एक चार होता है, थ्री पॉइंट एक चार अगर इसमें जाएगा तो zero point zero point eight one के करीब आ जाएगा आंसर। हालांकि आप इसे सॉल्व करके देख लेना कि इसका आंसर क्या आ रहा है डेल्टा एल का, हमने बस इसे ऐसे लिख दिया अनुमान लगा के, ओके। डेल्टा एल हमारा जो यहाँ से आ गया वो क्या हो गया zero point eight one M M, मतलब यहाँ से जो भी आपको सॉल्यूशन आएगा वो कैलकुलेटर से करके देखना तो वही आंसर होगा, ओके। मे बी ये गलत भी हो सकता है, यानी कि हमने यहाँ पे कोई कैलकुलेट नहीं किया, बस ऐसे लिख दिए। तो यहाँ पे मेन कॉन्सेप्ट समझने वाली बात ये है कि हम फार्मूला को यहाँ पे अप्लाई कैसे किए।
क्वेश्चन में हमारा सारा सारा चीज़ दिया हुआ था, फोर्स दिया हुआ था और जिसका डायमीटर जो टेपर्स है लार्जर डायमीटर दिया हुआ था, यानी कि D one thirty M M दिया हुआ था। फिर डी टू यानी कि छोटे छोटे डायमीटर मतलब ये वाला डायमीटर दिया हुआ था ट्वेंटी एम एम दिया हुआ था। और फिर लेंथ लेंथ इसका दिया हुआ था दो मीटर, दो मीटर को हमने एम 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 में कन्वर्ट कर लिया ताकि सॉल्यूशन करने में आसान हो, यानी कि कैलकुलेशन करने में आसान हो, इसलिए हमने दो हज़ार एम एम लिख लिए। फिर उसके बाद ई का मान दिया हुआ है वन फोर्टी जी पी ए, तो जी पी ए को कन्वर्ट करेंगे तो one forty kilometre पर एम एम स्क्वायर लिख सकते हैं। अब ऐसे पी दिया हुआ है, डी वन डी टू दिया हुआ है, एल दिया हुआ, ई दिया हुआ है, तो हमने अभी आपको एक फार्मूला डिराइव किया था जिसके जो था four P L upon pi into D one into D two, जो कि सर्कुलर टेपेयर्ड के केस में, ये कौन सा बार है, ये सर्कुलर ही तो है, इसलिए सर्कुलर टेपेयर्ड के केस में जो फार्मूला होता है डिफॉर्मेशंस का वो होता है four P L upon pi into D one into D two. फिर यहाँ से हमने सारा वैल्यूज यहाँ से पुट किया तो फिर जो आंसर आएगा वो हमारा आंसर हो जाएगा, वो, वो हमारा हो जाएगा डिफॉर्मेशंस। ओके चलिए, तो आज की क्लास में इतने, हम नेक्स्ट क्लास में हम रेक्टेंगुलर बार के केस में बात करेंगे, रेक्टेंगुलर टेपेयर्ड बार के केस में बात करेंगे। ओके, और फिर उसमें न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे।